Hello and welcome back. आज के इस कंसोलिडेशन वाले सेशन के बाद आइए अब देखते हैं किस तरह से बने निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट स्ट्रक्चर। तो जहाँ तक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में पिछले दो सेशन से एक सीमित दायरे में कारोबार देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट पिछले अगर पाँच छः सेशंस का अगर हम ओवरव्यू लेते हैं तो हमको बहुत ज़बरदस्त उठापटक इंडेक्स में देखने को मिली है, जहाँ ग्लोबल क्यूज़ के चलते निफ्टी में हमने एक बहुत बड़ी गिरावट भी देखी 500 पॉइंट से ज़्यादा की इन सिंगल सेशन, और उसके इमीडिएट बाद वेरी नेक्स्ट डे हमको उतना ही इक्वली शार्प बाउंस बैक भी देखने को मिला इंडेक्स में। तो नेट नेट निफ्टी अभी जो है वो सत्रह तीन सौ के आसपास आज का क्लोज है और एक बीस पॉइंट की गिरावट के साथ, हल्की सी गिरावट के साथ इंडेक्स क्लोज हुआ है। लेकिन उसका जो दायरा है पिछले दो दिन से हम जो एक बेरिश कंसोलिडेशन इंडेक्स में देख रहे हैं उसका एक जो दायरा है वो ऑन the higher side सत्रह हज़ार चार सौ पचास, सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी ये उसका अपर एंड है, और ऑन the lower side सत्रह हज़ार दो सौ के आसपास इंडेक्स अच्छा सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो जहाँ तक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का सवाल है तो जो क्रूशल सपोर्ट निफ्टी के लिए बनता है वो एक 16,900 के आसपास है, 16,900, और उसके पहले 17,150, ये दो सपोर्ट है on the lower side Nifty के लिए। वही on the higher side Nifty सत्रह हज़ार चार सौ पचास, सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी ये एक उसके लिए हर्डल होगा, और उसके बाद अगर निफ्टी उसके आगे सस्टेन करता है तो फिर सत्रह हज़ार छः सौ पचास ये एक ऐसा डिसाइसिव एक लेवल होगा जिसके ऊपर अगर निफ्टी का क्लोज हमको देखने को मिलता है तो फिर हम एक अच्छा मोमेंटम फिर से डेवलप होता हुआ नज़र आ सकता है निफ्टी में हम देख सकते हैं ऑन the higher side. वही ऑन the lower side अगर 16,900 ब्रेक करता हुआ इंडेक्स नज़र आए तो फिर हम ये जो उसका एक पूरा सेटअप बना था वो थोड़ा सा बेरिश साइड में टर्न होता हुआ नज़र आएगा इन that case, और फिर हमको और भी लोअर लेवल्स टेस्ट होते हुए नज़र आ सकते हैं। जहाँ तक बैंक निफ्टी का सवाल है तो बैंक इंडेक्स में भी आज हमने एक अच्छा एक फॉल देखा है करीब 400 पॉइंट से ज़्यादा का, और 37,530 के आसपास का क्लोज है। इनफैक्ट निफ्टी की तरह बैंक निफ्टी में भी पिछले दो सेशन से हमको एक बेरिश कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, जहाँ पे थोड़ी सा थोड़ा सा बेरिशनेस इनफैक्ट बैंक निफ्टी में ज़्यादा देखने को मिल रहा है। On the higher side bank Nifty ने आ, कल जो हाइस टेस्ट किए थे वो करीब thirty eight thousand four sixty के आसपास के थे, और आज करीब thirty eight thousand one thirty के आसपास के हाइज हम हमने देखे बैंक निफ्टी में। तो ये करंट सेटअप है वो थोड़ा सा अभी भी बेरिश साइड पे ज़्यादा बना हुआ नज़र आता है। तो बैंक इंडेक्स के अगर हम सपोर्ट की बात करें तो बैंक निफ्टी के लिए अभी इमीडिएट सपोर्ट जो निकल का है निकल के आता है वो करीब एक छत्तीस हज़ार आठ सौ, छत्तीस हज़ार नौ सौ इस रेंज में एक सपोर्ट आता है, ये जो कि हम ये लोअर ट्रेंड लाइन अगर हम उसका लेवल्स देखें तो ये करीब छत्तीस हज़ार आठ सौ के आसपास के लेवल्स आते हैं। और ऑन the higher side बैंक निफ्टी का जो रेजिस्टेंस आएगा वो करीब अड़तीस हज़ार आठ सौ के आसपास एक बड़ा रेजिस्टेंस आएगा, लेकिन उसके पहले हमको एक thirty eight thousand, thirty eight thousand one hundred ये जोन में भी एक थोड़ा सा हर्डल देखने को मिल सकता है। तो ब्रॉडली स्पीकिंग ये बैंक निफ्टी का दायरा है, thirty eight thousand one hundred एक पहला रेजिस्टेंस और उसके बाद फिर thirty eight thousand eight hundred के आसपास सेकंड रेजिस्टेंस। और जब तक हम thirty eight thousand eight hundred के आगे बैंक निफ्टी का क्लोज नहीं देखते तब तक हमको एक fresh momentum on the higher side develop होता हुआ नज़र नहीं आएगा। वही ऑन द लोअर साइड अगर हम इंडेक्स को छत्तीस हज़ार आठ सौ के नीचे अगर क्लोज देता हुआ देखे, फिसलता हुआ देखे, तो फिर एक बेरिश मूव उसमें आने की उम्मीद ज़्यादा होगी और इन दैट केस फिर और फर्दर लोअर लेवल्स उसमें टेस्ट हो सकते हैं। तो नेट नेट थोड़ा सा एक बेरिश अंडरटोन अभी भी कहीं ना कहीं दोनों इंडेक्स में देखने को मिल रहा है। जहाँ तक आज के मार्केट का सवाल है तो उसमें सेक्टोरियली स्पीकिंग बैंकिंग स्टॉक खास करके पीएसयू बैंक, मीडिया और फार्मा इंडेक्स, ये इसमें थोड़ी सी नरमी हमको देखने को मिली। और जो सेक्टर आज अच्छा परफॉर्म कर रहे थे उसमें एनर्जी सेक्टर में एक अच्छा एक उछाल हमको देखने को मिला। तो ये एक थोड़ा सा कहीं ना कहीं अभी भी सेक्टर वाइज भी अगर हम देखें तो थोड़ा सा निगेटिव साइड पे ज़्यादा प्लेस्ड है इंडेक्स सेक्टोरली स्पीकिंग। और जो वोलेटिलिटी इंडेक्स है जो पहले कुछ दिन पहले बाईस तेईस के ऊपर जाके फिर वहाँ से फिर फिसल के सत्रह के आसपास आ गया था, तो वो अभी पिछले दो सेशन से फिर से हम उसको देख रहे हैं कि बाईस के आसपास आके उसमें कामकाज होता हुआ नज़र आ रहा है। तो ओवरऑल थोड़ा सा बेरिश साइड पे सेंटिमेंट अभी भी ज़्यादा है। तो देखते हैं किस तरह से ग्लोबल क्यूज़ मिलते हैं, क्योंकि उसको मार्केट अभी क्लोजली फॉलो करेगा आने वाले कुछ सेशन। लेकिन करंट सेटअप के हिसाब से अगर हम बात करें तो जो एक दायरा मैंने दोनों इंडाइसेस का बताया तो उसमें हमको एक अच्छी खासी एक मोमेंटम, एक वोलेटिलिटी ज़रूर देखने को मिलेगी। लेकिन उस दायरे को जब तक दोनों इंडाइसेस क्रॉस नहीं कर जाते तब तक कोई डिसाइसिव डायरेक्शनल प्राइस मूव हमको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये है अभी आज के हिसाब से दोनों इंडाइसेस का टेक्निकल सेटअप।